प्यारे प्रदेशवासियों, आज कोरोना वायरस की सैंपल की रिपोर्ट टांडा मेडिकल कॉलेज और आईजीएमसी शिमला की हमारे पास आ चुकी है। दोनों जगह जो पहली रिपोर्ट्स हैं उनमें 79 कुल मामले जो जांच के लिए भेजे गए थे और हमारे लिए खुशी की बात है कि अभी तक जो पहली दो रिपोर्टें आई हैं उसमें सभी के सभी मामले कोरोना वायरस के नेगेटिव आए हैं। यानी कि आज अभी तक कोई मामला कोरोना वायरस का अभी तक हिमाचल प्रदेश में नया नहीं आया है। दो रिपोर्ट्स अभी आने को बाकी है, देर रात तक वो भी उपलब्ध हो जाएंगी। आज हमने एक बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लिया। हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस जिन क्षेत्रों में ज़्यादा संख्या में पाया गया है वहाँ हमने हॉटस्पॉट उनको घोषित किया है, जिसमें बद्दी, नालागढ़, ऊना, तीसा, उसके साथ में सिरमौर जिला में मिश्रवाला, तारूवाला और लोहगढ़, ये ऐसे इलाके हैं जहां पर कोरोना वायरस के ज़्यादा मामले पाए गए और इसलिए इन सभी स्थानों पर हमने कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। इन सभी स्थानों पर कोई भी कर्फ्यू में ढील नहीं होगी और उसके साथ साथ में इन सभी स्थानों पर जो हमने हॉटस्पॉट के रूप में घोषित किए हैं उन सब स्थानों पर जितने भी लोग हैं वो घरों के अंदर ही रहेंगे और होम डिलीवरी के माध्यम से उनके घर तक सामान पहुंचाने की हमारी कोशिश होगी। इसके अतिरिक्त जितने भी वहां पर लोग होंगे सबको मास्क पहनना बहुत आवश्यक होगा। मास्क के बिना कोई भी आदमी बाहर भीतर नहीं निकल सकेगा। ये हमने इसलिए किया क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस और लोगों तक भी पहुंच सके। इसलिए हमने ये कठोर निर्णय लिया है कि इन सभी स्थानों पर कर्फ्यू में कोई ढील नहीं होगी और उसके साथ एहतियात के तौर पर जो सारी चीज़ों का मैंने जिक्र किया उनका कड़ाई से पालन किया जाएगा। आज मैंने टांडा में जो दो लोग कोरोना वायरस के संक्रमण से संक्रमित थे, जो स्वस्थ होकर के अपने घर चले गए हैं, उन दोनों से फ़ोन पर वार्ता की और मुझे इस बात की खुशी है कि दोनों पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं और अपने परिवार के साथ आनंद के साथ जीवन व्यतीत कर रहे हैं। आज हमने हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस पर एक पोर्टल की शुरुआत की है और वो शुरुआत इसलिए की है कि बहुत जगह हम देख रहे हैं भ्रामक प्रचार कुछ चीज़ों को लेकर के होता है जो सत्य पर आधारित नहीं होता है। इसलिए बहुत आवश्यक हो गया था कि ऐसी फेक खबरों पर हम अंकुश लगाएं। कोरोना वायरस के खिलाफ इस लड़ाई में हम सब लोग एकजुट हैं, इकट्ठा होकर के काम कर रहे हैं। आप सबका सहयोग हमको हर कदम पर मिल रहा है, उसके लिए मैं आप सबका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद।